Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. आज देखिए जो 16 फरवरी को पेपर होने वाला है class 12 hindi का, आज उसके महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूं और वो किस तरह का पेपर आता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए 2022 का मैंने पेपर लिया हुआ है। ये देखिए समान हिंदी, यानी कि आपको 15 मिनट आपको मिलेगा समय, 3 घंटा 15 मिनट यानी आपको समय मिलेगा और पूर्णांक होगा 100 नंबर का। देखिए इसको दो भागों में बांटा जाता है, खंड का और खंड खा, यानी का और खा में बांटा गया है। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। पहले खंड का में आपको बहुविकल्पी दिया जाएगा। देखिए मैं इस पेपर के आधार पर, यानी कि जो 2022 में पेपर हुआ था, सेम पैटर्न 2023 का भी होगा, लेकिन कौन सा क्वेश्चन आएंगे बोर्ड पेपर में और किस तरह करना है, और समय बहुत कम बचा हुआ है आप सभी के पास, यानी कि 2 दिन है, यानी कि आज 2 दिन बाद आपका पेपर है, तो किस तरह से आप इसको करेंगे जिससे कि आपके 100 में से 100 मार्क्स आ सके। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने लिख लिया हुआ है, जो भी छात्र अभी तक कुछ भी नहीं पढ़े बस यही प्रश्न पढ़ लें, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि 100 में से 100 नंबर आपके बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। 100 नहीं तो 90 तो आप ज़रूर से ज़रूर ला सकते हैं। तो देखिए किस तरह करना है, और जो चैनल पर नए हो वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो काफ़ी लोगों के पास पहुंच सके। अब देखिए किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और कौन-कौन से क्वेश्चन कितने नंबर के आते हैं वो मैं आपको डिस्क्राइब करूंगा इस वीडियो में। तो देखिए, और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हुए हैं जो board examination में आएंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या है, हिंदी 12 कक्षा 12, यानी कि यूपी बोर्ड परीक्षा 2023, यानी कि गारंटी ले रहा हूँ कि 100 में से 100 नंबर पक्के, यानी कि 101% आपके ही पेपर आएगा, यानी कि बस इतना तय पढ़ लो, यही प्रश्न आएंगे। देखिए सबसे पहले 14 प्रश्न आते हैं आपके टोटल। देखिए सबसे, सबसे पहले 14 प्रश्न आएंगे, उसको कैसे करना है। देखिए प्रश्न संख्या 1 और 2, यानी कि 10 नंबर का आपका बहुविकल्पी गद्य और पद्य से, ठीक, आपको किस तरह तैयार करना है, कविता का नाम और रचयिता का नाम, यानी कि बहुविकल्पी में आपको कविता और रचयिता का नाम याद करना है और किससे लिया गया है, इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। देखिए सबसे पहला ये लिखा है, खड़ी बोली के प्रथम गद्य रचना किसे माना जाता है, तो इस तरह से क्वेश्चन आपके आते हैं। दूसरा क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये भी देखिए क्या लिखा हुआ है, हिंदी प्रति पत्रिका का संपादक किसने किया था? ठीक, बाबू गुलाब राय की आत्मकथा। इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। अतीत के चलचित्र की विवाह किसकी रचना है? हम्म, तो इस तरह से आपको तैयार करना होगा। You most important है। जैसे दूसरा क्वेश्चन देखिए, हरी घास का क्षण भर की रचनाकार कौन है? ऐसे हरि औध की रचना कृति नहीं है। ये इस तरह से क्वेश्चन आते हैं आपके बहुविकल्पी में, तो आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार करिएगा। किससे तैयार करना है? क्वेश्चन बैंक उठाइए, आप उन बहुविकल्पी क्वेश्चन जो पहले लिए हैं गद्य और पद्य में, उनको आप तैयार कर लीजिए, जिससे कि आपके 10 मार्क्स बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ। वही क्वेश्चन पढ़िए जैसे आपके पास टाइम कम बचा हुआ है, जिससे कि आप अच्छे से अच्छा तैयारी कर सकें। ठीक, 5 नंबर गद्य से आएगा, 5 नंबर पद्य से आएगा, तो आपको यही क्वेश्चन तैयार करने हैं, यानी क्वेश्चन बैंक से आपको पढ़ना है। देखिए प्रश्न नंबर थर्ड और फोर्थ में क्या होता है, देखिए 20 नंबर आते हैं, यानी कि 20 नंबर का ये पूछा जाता है, जिसमें गद्यांश और पद्यांश पूछे जाते हैं। ठीक, तो देखिए गद्यांश में शुरू के 3 पार्ट याद कर लीजिए, अगर नहीं याद कर पा रहे हैं तो देखिए दो क्वेश्चन, दो पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा? राष्ट्र का स्वरूप और अशोक का फूल, यानी कि आप इससे गद्यांश से राष्ट्र का स्वरूप और अशोक के फूल जरूर तैयार कर लीजिए। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ वही आपके गद्यांश आएंगे। अब पद्यांश में भी शुरू के 3 चैप्टर यानी कविता आपको तैयार करनी है। इसमें कौन कौन सी होंगे? पवन दूत का, केकई का अनुताप और श्रद्धा मनु। ये आपको तैयार कर लीजिए, जिससे कि आपके 20 नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ। देखिए समय बहुत कम बचा हुआ है, लिमिटेड है, और आपको स्कोर करना है। जब ज़्यादा स्कोर करेंगे तो आपके परसेंट बनेंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, यही तैयार करके जाइए, आपके बोर्ड पेपर में यही सब आने वाला है। अब देखिए प्रश्न नंबर 5, प्रश्न में दो खंड होंगे, का और खा, यानी साहित्य परिचय आपको लिखना होगा, यानी कि का में आपको साहित्य परिचय कौन कौन सा तैयार करना है। तो देखिए ये प्रश्न नंबर मैं दिखा रहा हूँ पेपर में, इसी तरह से आपका पेपर में आगे देखिए, देखिए ये 5वां नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, किसी लेखक के लेखक, यानी कि आपको जीवन परिचय लिखना है। ये देखिए कर्ण का और खा, ये दो हैं आपके जीवन परिचय, इसको कैसे तरह तैयार करेंगे और कौन सा तैयार करना है वो मैं बता रहा हूँ आपको। जो देखिए तो सबसे पहले आप वासुदेव शरण अग्रवाल, यानी कि आपको तैयार करना है, हजारी प्रसाद द्विवेदी और ए पी जे अब्दुल कलाम, ये तीनों तैयार कर लीजिएगा। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, इन तीनों में से आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में ज़रूर आएंगे, यानी साहित्य परिचय में आपको ये ज़रूर तैयार करना है।
अब देखिए लेखक परिचय में कौन सा तैयार करना है आपको, हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त और महादेवी वर्मा भी आप तैयार कर सकते हैं, जिससे कि आपके ये दस मार्क्स बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ। खंड का और खा, खा में आपको क्या तैयार करना है, हरिऔध, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, इसकी आपको तैयार करनी है। फिर देखिए खंड नंबर छः में, खंड नंबर छः कहानी, कहानी का सारांश या उद्देश्य, यानी इसको आपको तैयार करना है। मैं आपको पेपर भी दिखा दे रहा हूँ किस तरह से पूछा जाता है। ये देखिए खंड नंबर छः, देखिए ये 2022 में पूछा गया था। देखिए खंड नंबर छः में, प्रश्न नंबर छः में, देखिए छः में, देखिए पंच लाइट या बहादुर, ठीक, आपको पंच लाइट या बहादुर में से ही तैयार करना है। इस बार भी आएगा, मैं इस बार की गारंटी दे रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि यही आएगा। आपके पाँच नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। देखिए पाँच नंबर का लिखा हुआ है। अब सातवें नंबर क्वेश्चन में अपने जिले पर खंड का अपने शब्दों में, यानी मुक्ति यज्ञ और त्यागपति। ये देखिए मुक्ति यज्ञ, देखिए सातवें नंबर प्रश्न में दिखा रहा हूँ, और यही सातवां नंबर क्वेश्चन, यानी कि मुक्ति यज्ञ और त्यागपति, यानी कि आपको पाँच नंबर पक्के हो जाएंगे। मुक्ति यज्ञ याद करके जाइएगा, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि आपको मुक्ति यज्ञ ही तैयार करना है। ठीक, त्यागपति भी आता है, ये सब अपने खंड काव्य होते हैं जो अपने ज़िले में पूछे जाते हैं, तो मुक्ति यज्ञ तैयार करिएगा। देखिए अब आठवें नंबर क्वेश्चन, यानी कि आठवें नंबर क्वेश्चन में, यानी कि सात नंबर का होगा, तो सात नंबर क्वेश्चन में आपको क्या तैयार करना है, संस्कृत में गद्यांशों के किसी एक संदर्भ का अनुवाद सहित लिखिए। तो आपको चैप्टर टू और चैप्टर थ्री संस्कृत में संस्कृत का संस्कृत भाषा महात्म और महामना मालवी आपको तैयार करना है। ये देखिए आठवें नंबर क्वेश्चन में दिखा रहा हूँ आपको, दिए गए संस्कृत गद्यांशों में से किसी एक संदर्भ की अनुच्छेद करिए। ये दो प्लस पाँच यानी कि सात नंबर आपके बिल्कुल पक्का हो जाएगा। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, यही दोनों चैप्टर आपको तैयार करने हैं। कौन कौन से, संस्कृत भाषा महात्म और महामना मालवी, ये आपको तैयार करना है। जैसे खंड आ के का में, यानी प्रश्न नंबर आठवें के का में आपके सात नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि यही तैयार कीजिए, क्योंकि समय कम है, आप इतना पढ़ लीजिएगा जिससे कि आपके सात मार्क्स बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। फिर इसके खा में देखिए श्लोक की हिंदी यह अनुवाद करना है, तो किसका किसका क्या करना है, सुभाष रत्नानी, यानी कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये तो आएगा आएगा। अब इसके सारे श्लोक आप तैयार करके जाएंगे। और जातक कथा, तो अब इन दोनों को तैयार करेंगे जिससे कि आपके सात नंबर इसमें भी पक्के हो जाएंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, इसी को तैयार करिए बस, क्योंकि समय कम है और अच्छे नंबर लाना है। यानी कि आप हिंदी में स्कोर करेंगे तो आपके परसेंटेज बढ़ेंगे, यानी कि आप नब्बे जब क्रॉस करेंगे तो आपके परसेंटेज अच्छे आएंगे। अगर हिंदी में आप नंबर स्कोर कम करते हैं तो बाकी सब्जेक्ट और भी कठिन है, तो इसके साथ आप हिंदी में सबसे ज़्यादा स्कोर करिए जिससे कि आपके मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा आ सकें। ये देखिए श्लोकों की हिंदी अनुवाद करना था, ये दो आए थे श्लोक अथवा में, तो आप इसकी संदर्भ से व्याख्या करेंगे। ये दिखा रहा हूँ मैं आठवें का का खा। अब देखिए नौवें नंबर क्वेश्चन में क्या आता है, दो अंक का मुहावरे का अर्थ और व्याख्या प्रयोग, यानी कि आपका मुहावरे का अर्थ तैयार करना है, वो भी क्वेश्चन बैंक से तैयार करना है, जो इम्पोर्टेंट है, जो क्वेश्चन आ चुके हैं एक या दो बार, आप उनको तैयार करिए, वही बिल्कुल सेम टू डिटो आपके पेपर में आपके मिल जाएगा देखने को। अब देखिए प्रश्न नंबर दस और ग्यारह, यानी कि प्रश्न नंबर दस और ग्यारह में क्या पूछता है, विभक्ति वचन शब्द युग अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, शुद्ध और अशुद्ध, यानी कि आठ नंबर आपके इसके पक्के होंगे, यानी कि दस और ग्यारह में दस नंबर, प्रश्न नंबर दस और ग्यारह में आपसे संधि विच्छेद पूछेगा। मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। देखिए दसवें नंबर पे संधि विच्छेद पहला आया, संधि विच्छेद का चयन करिए, ये भी बहुविकल्पी होता है। हम ये देखिए संधि विच्छेद आए, ये देखिए पहला दूसरा तीसरा संधि विच्छेद है, ये दसवां नंबर और दसवां नंबर मैंने भी लिखा है, दसवां और ग्यारहवां। हम्म, इस संधि विच्छेद, विभक्ति वचन सतयुग अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और शुद्ध अशुद्ध। अब देखिए दिए गए संदर्भ में विभक्ति, विभक्ति वचन का सही उपयोग करिए। अब देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन मैंने ग्यारह बोला था, सदयुग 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 का सही अर्थ करके ये जलद और जलज, तो अब इसका बिल्कुल रट डालिए आपको क्वेश्चन पेपर, यानी कि जिससे कि आपके मार्क्स बहुत अच्छे से आ सके। क्वेश्चन बैंक से तैयार करना है और कहीं से ना पढ़िए, क्वेश्चन बैंक से पढ़िए, आपको मिल जाएगा देखने को, जिससे कि आप अच्छा स्कोर कर सकें। अब देखिए इसी का खा क्वेश्चन था, एक शब्दों के लिए एक शब्द है उनके अनेक शब्द लिखने हैं, यानी कि दो नंबर का ये भी हो जाएगा। फिर देखिए सही शब्द चयन करिए, ये मैंने आपको बताया था सदयुग सही चयन करके चयन करिए। देखिए दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए, ये मैंने जो आपको टॉपिक लिखा है दस और ग्यारह में वही मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए सही किन्हीं निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का शुद्ध करके लिखिए, दो वाक्य लिखने हैं, चार दिए हैं, दो लिखने हैं। अब देखिए प्रश्न नंबर बारह मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये तो आते ही आते हैं, आप इनको तैयार करके जरूर से जाएंगे। तो देखिए वीर रस करुण रस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये तो पेपर में आएगा ही, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, ये तो आएगा ही आएगा। अगर दोनों ही आपको तैयार हो जाते हैं तो हास्य रस भी तैयार कर लेगा, ये नहीं बताएंगे कि आप कि हमने आपको बताया नहीं, हास्य रस भी तैयार कर लीजिएगा। देखिए वीर रस करुण रस तो उदाहरण सहित आपको याद करना ही करना है।
मैं आपको पेपर दिखा दे रहा हूँ, देखिए फिर से दिखाया, करुण रस और हास्य रस, इस तरह से क्वेश्चन पूछता है कि दोनों दोनों में से एक को करना है, हम्म, यानी कि दो नंबर का है, आपको तैयार करना है। आप देखिए रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, यानी कि रूपक या उत्प्रेक्षा या उपमा भी तैयार करिए। तो आप इन दोनों को तैयार करेंगे अच्छे से। आप ये दोनों तैयार कर लीजिए, चाहिए ना तैयार करिए, वैसे हम तो कह रहे हैं आप दोनों ही तैयार कर लीजिए इसको, और रूपक अलंकार भी पढ़ लीजिएगा, जिससे कि आपके दो नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। फिर दोहा चौपाई, दोहा चौपाई में सोटा भी आता है, हम्म, रोला, तो आप उसको भी तैयार करके जाइएगा, सोटा और रोला। हम्म, तो आप इसको ज़रूर से ज़रूर तैयार करिए, यानी कि बारहवां नंबर क्वेश्चन आपको छः नंबर का आएगा। अब देखिए पत्र लेखन, पत्र लेखन में आपको कौन सा आएगा, तेरह नंबर क्वेश्चन है पत्र लेखन। देखिए पत्र लेखन में आपको दिखा दूँ तेरह नंबर क्वेश्चन, देखिए मैंने तेरह नंबर क्वेश्चन भी लिखा हुआ है। अब देखिए किसी बैंक की शाखा प्रबंधक पुस्तक और लेखन सामग्री की दुकान खोलने हेतु ऋण प्राप्ति के लिए आवेदन पत्र लिखिए, यानी कि आपका छः नंबर बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। अथवा में लिखा है नगर में मोहल्ले में नालियों को सफाई करने के लिए नगर पालिका अध्यक्ष को आवेदन पत्र। तो देखिए मैंने शहर के मोहल्ले की सफाई और कुटीर उद्योग के लिए ऋण, यानी कि आप ये दोनों तैयार करेंगे। हम्म, और ये बैंक वाला क्वेश्चन यानी कि पत्र ज़रूर से ज़रूर यही आते हैं पेपर में, इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, यही आएंगे। आप इन दोनों को तैयार करके जाइए, और ये वाला भी एक तैयार कर लीजिएगा बैंक वाला, यानी कि बैंक प्राप्ति के ऋण प्राप्ति के लिए बैंक प्रबंधक को लेखन पत्र लिखना है। अब देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन में यानी कि आपका आया निबंध। अब देखिए निबंध, निबंध एक विषय है बहुत बड़ा, यानी कि आपका नौ नंबर का पूछा जाता है, 2022 में नौ नंबर का पूछा गया था, तो अब इसको ज़रूर से तैयार करेंगे। देखिए नौ नंबर में, नौवें नंबर क्वेश्चन में आपको देखिए निबंध कौन कौन सा तैयार करना है, मेरा प्रिय कवि, नवीन शिक्षा पद्धति, पर्यावरण प्रदूषण, विद्यालय में स्वास्थ्य शिक्षा। आप ये क्वेश्चन तैयार कर सकते हैं, चाहे मैं बता रहा हूँ प्रदूषण, ये देखिए आप इसके टॉपिक पढ़ के जाइएगा, यही पेपर में आएगा। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है वो इस वीडियो को देख लीजिए, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ नब्बे नंबर तो आपके बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। तो देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन निबंध आता है, प्रदूषण, बेरोजगारी समस्या, बाढ़, जनसंख्या नियंत्रण, कोरोना वायरस, विज्ञान, योगा, प्रिय कवि, भारतीय नारी, खेल जगत, अनुशासन। आप यही टॉपिक पढ़ के जाइएगा, आपको पेपर में ज़रूर से ज़रूर मिलेगा करने को, जिससे कि आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आ सकें। और मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, बार बार मैं कह रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आप करिएगा और क्वेश्चन को अच्छे से लिख के आइएगा, प्रश्न नंबर संख्या सही से डालिएगा, जिससे कि आपका पेपर काफ़ी अच्छा हो सके।
मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, उनकी ही पेपर आएगा। Thanks for watching my video और अच्छे से तैयार करिएगा। Best of luck all student.